सब्सक्राइब कीजिए student point academy channel को और बेल आइकॉन को दबाइए स्टडी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello students, welcome you. Today we are going to start the lesson number 24, Our Cloth. And I, I hope that all the videos are uploaded in the YouTube and all videos you have seen. मतलब आपने सारे के सारे वीडियोस अब तक जो हमने अपलोड किए वो सारे वीडियोस आपने ज़रूर देखे होंगे और बहुत सारे स्टूडेंट्स के हमें क्वेश्चन आंसर्स भी व्हाट्सएप के थ्रू मिले हैं और उन्होंने बहुत अच्छा वर्क किए। So best of luck and very good. Okay, so students, today we are going to start the lesson number 24, uh, Our Clothes. And before starting, uh, I want to say that uh, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज सब्सक्राइब our channel. नीचे लाइक का बटन दिया है, वीडियो को लाइक करते चलिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप चाहते हैं कि हम आपके पढ़ाई के सारे वीडियोस आपके लिए लेकर आए तो please subscribe our channel. So students, let's start now. So students, ये लेसन हमारे बुक में क्यों है, सबसे पहले ये जानना हमें जरूरी है। देखिए, कपड़े हम सब पहनते हैं, हमारी बेसिक नीड्स है कि कपड़े पहनना ये हमारी बेसिक नीड्स है, हमारी ज़रूरत है। फिर हम कपड़े क्यों पहनते हैं? हम कपड़े इसलिए पहनते हैं ताकि हम सुंदर दिख पाए? नहीं, हम कपड़े इसलिए पहनते हैं ताकि हमारी बॉडी प्रोटेक्ट रहे, हमारा शरीर सुरक्षित रहे। किससे सुरक्षित रहने के लिए हम कपड़े पहनते हैं? देखिए, हमारे जो अर्थ है, इस अर्थ में थ्री सीजन्स होते हैं, summer, winter and rainy. Okay, summer धूप से बचने के लिए हम कपड़े पहनते हैं, ठंडी से बचने के लिए हम और जाड़े मतलब मोटे कपड़े पहनते हैं, और बारिश से बचने के लिए भी हम कपड़े पहनते हैं जिसे हम रेनकोट कहते हैं। तो ये सब हमारे क्लॉथ्स हैं और सीजन वाइज हमारे क्लॉथ के टाइप चेंज होते रहते हैं और इसी बात को हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, है ना स्टूडेंट्स? तो आइए फटाफट स्टार्ट करते हैं। सो, ये पिक्चर्स आप देख रहे हैं, ओके, आइए देखते हैं। Look at the above picture carefully, what time of the year does each picture show. देखिए ये जो <clears throat> picture है, so look at the above picture carefully, what time of the year does each picture show. Show ये पिक्चर, हर एक पिक्चर क्या शो कर रही है? तो यहाँ पर देखिए कौन कौन से सीजन यहाँ पर है। Here is a winter season, winter season. ये कौन सा सीजन है? This is summer and this is a rainy season. Okay, this is rainy season. Let's now discuss the questions are given below. नीचे दिए हुए क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। The first question is what kind of cloth are the people in the first picture wearing. पहले पिक्चर में यहाँ पर जो पीपल्स आपको दिख रहे हैं, इन्होंने किस तरह के कपड़े पहने हैं? तो these are a warm cloth. Okay, जैसे गर्मी में ठंडी में जो हम कपड़े पहनते हैं वो मोटे कपड़े होते हैं, उन्हें वार्म क्लॉथ मतलब गर्म कपड़े कहते हैं। ओके, तो ये कौन से कपड़े इन्होंने पहना है? Warm cloth.
उसके बाद why are they wearing these clothes, अब इन्होंने इन कपड़ों को क्यों पहना है? बिकॉज विंटर सीजन में जो इन्वायरमेंट होता है वो कोल्ड होता है, बहुत ठंडा होता है, और ठंडी से बचने के लिए हम गर्म कपड़े पहनते हैं। To protect our body from the cold we wear warm cloth. Okay, so what kind of cloth are the people in second picture wearing? ये जो सेकंड पिक्चर है, इस सेकंड पिक्चर में किस तरह के कपड़े इन्होंने पहने हुए हैं? तो देखिए यहाँ पर जो ये कपड़े हैं ये, अ, सिंपल सॉफ्ट कपड़े हैं। Okay, they are, this are the soft clothes and the clothes are very thin, और ये जो कपड़े हैं बहुत पतले हैं ताकि हमारे बॉडी में जो स्वेटिंग होती है, गर-, देखिए समर सीजन है, गर्मी का सीजन है, तो गर्मी में क्या निकलता है स्टूडेंट्स? पसीना निकलता है। हमारे बॉडी से निकलने वाला पसीना इजीली वेपोराइज हो जाए, मतलब आसानी से वो चला जाए, इसलिए हम ढीले कपड़े और ठंडे कपड़े पहनते हैं, ओके, सॉफ्ट कपड़े पहनते हैं। Now when do we see people using raincoat and umbrella? हम देख रहे हैं यहाँ पर कि यहाँ पर कुछ पीपल्स जो है, यहाँ पर देखिए ये गर्ल्स ने रेनकोट पहना हुआ है and, uh, the grandfather is using umbrella. तो ऐसा कब होता है, कब रेनकोट और अम्ब्रेला यूज किया जाता है? तो हम सभी को पता है कि रेनी सीजन में रेनकोट और अम्ब्रेला हम यूज करते हैं। Make a list of clothes use during different time of year in your neighbourhood. मतलब आपके आस पड़ोस में साल में अलग-अलग तरह के कपड़े किस-किस समय पहने जाते हैं, ये आपको इसकी लिस्ट बनानी है, या कितने तरह के कपड़े पहने जाते हैं। So why do we see changes in a cloth peoples wearing during different time of the year? देखिए, why do we see changes in a cloth people wear during different time of the year? मतलब साल भर अलग-अलग समय चलते रहता है, अलग-अलग मौसम चलते रहता है, और इन अलग-अलग मौसम में अलग-अलग टाइम में हमारे कपड़ों की स्टाइल क्यों बदलती है? इट इज बिकॉज, ऐसा इसलिए होता है, it is because the wear sorry the weather changes at those time, क्योंकि यहाँ पर वेदर बदलता है, वेदर मतलब मौसम, ओके, वेदर बदलते रहता है। We need different cloth to protect our body against such changes in winter. देखिए सॉरी वेदर, तो वेदर में होने वाले चेंजेस से बचने के लिए, वेदर में होने वाले चेंजेस से हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए हम कपड़े वेदर के अकॉर्डिंग पहनते हैं। देखिए अगर आप ठंडी में पतले कपड़े पहनेंगे, जाड़े कपड़े नहीं पहनेंगे तो आपको ठंड लग जाएगी, बुखार हो जाएगा, सर्दी हो जाएगी, खांसी हो जाएगी। तो देखिए जो बदलता हुआ वेदर होता है ये हमारे बॉडी पर इफेक्ट करता है। तो इससे बचने के लिए हम क्या करते हैं, मतलब सीजन के अकॉर्डिंग कपड़े पहनते हैं।
Changes in weather divide in year into three part, मतलब पूरे साल में जो वेदर है वो तीन भाग में बटा हुआ है। मान लीजिए ये जो सर्कल है ये ट्वेल्व मंथ का है, ट्वेल्व मंथ्स, ट्वेल्व मंथ्स मतलब क्या होता है पता है आपको? वन ईयर, एक साल में बारह महीने होते हैं। ओके, समझ में आ रहा है? तो ये जो एक साल है, ओके, ये पूरा एक साल तीन सीजन में बटा हुआ है। जैसे देखिए विंटर से समर ये होते हैं फोर मंथ, समर से रेनी ये होते हैं फोर मंथ, ओके, और रेनी से विंटर ये भी होते हैं फोर मंथ। तो देखिए four plus four eight, eight plus four twelve, तो टोटल हो गए twelve year, twelve months. Okay, it means one year. So the three part are called season, और ये तीनों पार्ट्स को हम सीजन कहते हैं। तो तीन सीजन होते हैं, summer season, winter season, rainy season. So each season is approximately four month long, और हर एक सीजन चार महीने का होता है। Okay, the season follow each other continuously, और ये जो सीजन है वो एक दूसरे को कंटिन्यूअसली फॉलो करते रहते हैं। जैसे कैसे विंटर के बाद समर आएगा, समर के बाद रेनी, रेनी के बाद विंटर, विंटर के बाद समर, समर के बाद रेनी, रेनी के बाद विंटर। ऐसा नहीं होगा कि विंटर आया, विंटर के बाद सीधा रेनी आएंगी फिर समर आएगा, ये कभी आगे पीछे नहीं होते। इनका जो साइकिल है, इनका जो, अ, सीक्वेंस है वो चलते रहता है। पहले विंटर आएगा, फिर समर आएगा, फिर रेनी आएंगी, विंटर समर रेनी, ये चलते ही रहता है। Okay, winter summer rainy, rainy के बाद फिर विंटर, फिर समर, फिर रेनी, फिर विंटर, फिर समर, फिर रेनी। ओके, यही इनका सीक्वेंस है। <coughs> The season follow each other continuously, this is called cycle of season. और ये जो सीजन है एक दूसरे को कंटिन्यूअसली फॉलो करते रहते हैं, मतलब पहले विंटर आएगा, फिर समर आएगा, फिर रेनी आएगी, ऐसा ये साइकिल चलते रहता है। तो इसे हम साइकिल सीजन कहते हैं, मतलब साइकिल ऑफ सीजन। क्या कहते हैं? साइकिल ऑफ सीजन, मतलब सीजन का चक्र, weather cycle. As the season change, जैसे जैसे सीजन बदलता है, there are changes in nature and the environment too. तो जैसे जैसे सीजन बदलेगा, सीजन के बदलाव के साथ नेचर में भी चेंजेस होंगे। ओके, मतलब नेचर में जब सीजन बदलेगा तो वो सीजन एनवायरनमेंट को भी बदलेगा। मतलब जैसे सीजन बदलता है वैसे एनवायरनमेंट बदलते जाता है। जैसे कि सिंपल सी बात है, जब समर सीजन आता है तब बहुत कड़ाके की धूप होती है। ओके, मान लीजिए ये सन है, जब समर सीजन आता है तो बहुत कड़ाके की धूप होती है, ओके, हमें घर में कूलर एसी चलाना पड़ता है, ओके। जब विंटर सीजन आता है तो बहुत कोल्ड होता है और जब रेनी सीजन आता है तब बारिश होती है, ओके। तो देखिए रेनी सीजन में सब तरफ बारिश, पानी ही पानी दिखाई देता है, पर विंटर में कुछ अलग मौसम होता है और समर में कुछ अलग मौसम होता है। इसका मतलब क्या है कि जैसे जैसे सीजन बदल रहा है हमारे इन्वायरमेंट भी चेंजेस होते हैं, इन्वायरमेंट में भी बदलाव होता है। Okay, so next, the season have an important effect on the lives, on the lives of human being. जो सीजन है ये ह्यूमन बीइंग की लाइफ पर, मतलब हमारे जीवन पर, हमारी लाइफ पर बहुत इंपॉर्टेंट इफेक्ट करता है। एंड अदर लिविंग थिंग्स, और दूसरे लिविंग थिंग्स पर भी। Which season there are change in cloth we wear and food we eat. देखिए जिस तरह से मौसम बदलता है, जिस तरह से वेदर चेंज होता है, बदलते हुए मौसम के हिसाब से हम खाना खाते हैं। ठंडियों में हम गर्म खाना खाते हैं और ऐसी चीजें खाते हैं जो, अ, हमारी बॉडी को अंदर से गर्म रख सके। जैसे कि ठंडी में एक, अ, त्योहार आता है जिसे हम कहते हैं मकर संक्रांति। मकर संक्रांति में पता है आपको क्या कहते हैं? लोगों को तिल और गुड़ खिलाया जाता है। तिल और गुड़ क्यों खिलाते हैं पता है? क्योंकि वो हमारे बॉडी को अंदर से गर्म रखते हैं। तो ये त्योहार विंटर में क्यों आता है? क्योंकि हम विंटर में इन चीजों को ज्यादा खाएं जिससे हमारी बॉडी अंदर से हीट रहे, गर्म रहे। तो ऐसी चीजें जो हमारी बॉडी को अंदर से वार्म रखती है, ऐसी चीजें हम विंटर में ज्यादा खाते हैं। और ऐसी चीजें जो हमारी बॉडी को अंदर से ठंडी रखती है, ऐसी चीजें हम समर में ज्यादा खाते हैं, जैसे कि ice cream, cold drinks, okay, बर्फ, आइस, ये सब। <clears throat> Season also affect farming and other occupation. Season जो है फार्मिंग पर और अदर ऑक्यूपेशन पर भी अफेक्ट करता है। जैसे कि मान लीजिए बारिश है तो लोग फसल उगाएंगे, खेती करेंगे, ओके, समझ में आ रहा है? जैसे बारिश, जितने बारिश होगी तो बारिश होगी तो फसल उगेगी। इसका मतलब सीजन पर फार्मिंग डिपेंडेंट है। There are many changes in winter according to season, sorry, there are many changes in weather according to season. Weather में सीजन के अकॉर्डिंग बहुत सारे चेंजेस होते हैं। जैसे जैसे, अ, सीजन बदलते जाता है वैसे वैसे वेदर में भी बदलाव होता है, है ना। बारिश में आसमान में पूरे काले बादल छाए होते हैं और पानी गिरने लगता है, और समर में इन्वायरमेंट पूरा क्लियर होता है और धूप जो बहुत जम के लगती है। और इसलिए स्टूडेंट्स वेदर में होने वाले चेंजेस के कारण ये चेंजेस हमारी बॉडी पर इफेक्ट करते हैं। तो ये चेंजेस हमारे बॉडी पर भी इफेक्ट करते हैं और बॉडी पर इफेक्ट करने के कारण हमारी तबीयत कई बार बिगड़ भी जाती है। जैसे कई बार देखा होगा आपने, थोड़ा सा वेदर में चेंजेस आया, गर्मी से थोड़ी सी ठंडी हो गई या बारिश शुरू हो गई या ठंड का मौसम शुरू हो गया, तो हमें सर्दी खांसी बुखार आना शुरू हो जाता है। क्योंकि ये क्या होता है कि जब वेदर में चेंजेस होते हैं तो ये हमारे बॉडी में भी इफेक्ट करता है। इसलिए इस वेदर इस वेदर में होने वाले चेंजेस से बचने के लिए हमारी बॉडी को हमें सेफ रखना पड़ता है, इसलिए उसके अकॉर्डिंग हमें कपड़े पहनना ज़रूरी है। So so we should adopt to these changes, और इसलिए इस चेंजेस को हमें अडॉप्ट करना पड़ता है, क्योंकि हम इन चेंजेस से बच नहीं सकते, मतलब इन चेंजेस को हम बदल नहीं सकते, जो है वो तो होने ही वाला है, पर इन चेंजेस में हमें सर्वाइव करना होता है, जीना होता है, इसलिए हमें उसके अकॉर्डिंग अपना रहन सहन रखना पड़ता है। So in which month do the summer and rainy season and winter occur? So in which month do the summer, the rainy season and winter season occur? मतलब समर सीजन कब आता है, रेनी सीजन कब आता है और विंटर सीजन कब आता है। तो देखिए समर सीजन आता रहता है फरवरी से लेकर मई तक, ओके, उसके बाद जून से लेकर सितंबर तक रेनी सीजन और अक्टूबर से लेकर जनवरी तक विंटर सीजन होता है। अब आप काउंट कीजिए, देखिए फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, ये आ गए फोर, ओके, उसके बाद जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये आ गए फोर, और अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, ये आ गए फोर, और जनवरी के बाद क्या आएगा वापस फरवरी। समझ में आ रहा है? तो देखिए four four four, that is twelve month. We wear warm cloth in winter as a protection against the cold. What will happen if we wear warm cloth in summer? देखिए विंटर में हम गर्म कपड़े पहनते हैं ताकि हम ठंडी से बचे रहे। अब यही गर्म कपड़े अगर हम समर में भी पहने तो क्या होगा, हमारी बॉडी बहुत ज्यादा गर्म होने लगेगी, अंदर से बहुत ज्यादा स्वेटिंग होगी, बहुत ज्यादा पसीना आएगा और इतनी गर्मी हम सहन नहीं कर पाएंगे और हमें चक्कर आना शुरू हो जाएंगे। समझ में आ रहा है? इसलिए हम सीजन के अकॉर्डिंग ही कपड़े पहनते हैं। Animal do not wear cloth. देखिए एनिमल कपड़े नहीं पहनते। How do they protect themselves from cold? वो खुद को कोल्ड से कैसे बचाते हैं? तो एनिमल अगर क्लॉथ नहीं पहनते तो उनकी जो स्किन होती है, जैसे एनिमल की स्किन, चमड़ी जो होती है ऊपर की, हमारी चमड़ी पतली है, हमारे स्किन में जो चमड़ा है ये पतला है, वैसे जो एनिमल्स होते हैं उनकी चमड़ी मोटी होती है, जाड़ी होती है, ओके, तो वो उस अपने मोटी स्किन से खुद को बचा लेते हैं। दूसरी बात, बहुत सारे एनिमल्स ऐसे होते हैं जिनके बॉडी पर बहुत सारे हेयर्स होते हैं, बहुत सारे बाल होते हैं, तो ये हेयर क्या करते हैं, उनकी बॉडी को गर्म रखते हैं। और जो बर्ड्स होते हैं उनके फीदर्स होते हैं, पंख होते हैं, तो इनके फीदर्स भी उन्हें गर्म रखते हैं, ओके, इसलिए तो ये बॉडी के हेयर से या फीदर से एनिमल्स खुद को प्रोटेक्ट करते हैं। Many tree sheds their leaves in winter.
When do they grow new leaves again? कई बार विंटर में, जिसे हम कहते हैं बसंत ऋतु, ऐसे समय में पेड़ों के जो पत्तियां है वो गिरने लगती, झड़ने लगती है। ओके, और ऐसे में पतझड़ का मौसम जो होते हैं, ओके, पतझड़ के मौसम में पत्तियां गिरने लगती है और वापस कुछ दिनों बाद जब वसंत ऋतु आती है तब नए फूल, नए पौधे, नए पत्तियां आना शुरू हो जाते हैं। Okay, try this, look at the clothes that people around you are wearing. आपके आसपास कुछ लोग अलग-अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। देखिए यहाँ पर जैसे इनका पहनावा अलग है, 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 इनका पहना। कुछ लोग अपने ट्रेडिशन के हिसाब से कपड़े पहनते हैं, कुछ अपने पेशे के अकॉर्डिंग, मतलब अपने प्रोफेशन के अकॉर्डिंग कपड़े पहनते हैं। ओके, समझ में आ रहा है? जैसे इनका प्रोफेशन है, इनके ये अपने ऑफिस के हिसाब से कपड़े पहनते हैं, ये नेताजी है, ये अपने प्रोफेशन के हिसाब से कपड़े पहन रहे हैं, ये अपने ट्रेडिशन के हिसाब से कपड़े पहन रहे हैं, ये इनके ट्रेडिशन है, ये कपड़े पहनना इनका ट्रेडिशन है, ये इनका काम है इस तरह के। जैसे ये चर्च के फादर, ये इस तरह के कपड़े पहनते हैं। Okay, write down difference in their clothing based on the point given below. देखिए अब यहां पर देखिए आपको क्या करना है, इनके कलर क्या है, इनके टाइप क्या है, यूनिफॉर्म अकॉर्डिंग टू ऑक्यूपेशन। तो जैसे देखिए टीचर, टीचर के कपड़े अलग हो गए, जो ऑफिसर्स होते हैं उनके कपड़े अलग हो गए, डॉक्टर के कपड़े अलग होते हैं, क्योंकि हर कोई डॉक्टर एक व्हाइट कोट ऊपर डाल देता है तो उसके कपड़े से हम पहचान लेते हैं कि ये डॉक्टर है। पुलिसमैन, उसकी एक वर्दी होती है, उसे देखकर हम पहचान लेते हैं कि ये पुलिस है। तो क्या होता है, ऑक्यूपेशन के अकॉर्डिंग भी कपड़े पहने जाते हैं। So variety in clothing, since our country is too large, हमारी कपड़ी, हमारी कंट्री जो है वो बहुत बड़ी है। We find that there is a variety in people's dress according to region, और इसलिए हमारे एरिया में रीजन के हिसाब से, क्षेत्र के हिसाब से अलग-अलग एरिया है, महाराष्ट्र है, गुजरात है, बंगाल है, कर्नाटका है, तमिलनाडु है। तो जहां जैसा, अ, रीजन, मतलब जैसा जिसका एरिया उसके हिसाब से कपड़े पहनते हैं। पंजाब में लोग अलग तरह के कपड़े पहनते हैं, महाराष्ट्र लोग में लोग महाराष्ट्रियन स्टाइल के कपड़े पहनते हैं, ओके, अ, कर्नाटक में लोग उनके हिसाब के कपड़े पहनते हैं। तो सबके जो, अ, कपड़े की जो पहनने की स्टाइल होती है वो उनके एरिया के हिसाब से, उनके रहन सहन के हिसाब से, उनके, अ, अक-, उनके इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंज होती है। Man are seen wearing dhoti, pyjama, lungi and trouser. जैसे मैन, मेन जो होते हैं, मतलब मैन आदमी धोती पहनते हैं या पायजामा पहनते हैं, लुंगी पहनते हैं या ट्राउजर पहनते हैं। They also wear cap, hat and other <clears throat> head gear such as मुंडासी, पेठा एंड पगड़ी। जैसे कि जो हेड गियर मतलब सर पर पहनते हैं ना, जैसे कोई मुंडासी पहनता है, कोई फेटा पहनता है, कोई पगड़ी पहनता है, तो अलग-अलग तरह की क्लॉथिंग्स होती है उनके ट्रेडिशन के हिसाब से। Okay, now womens and girls wear sari, salwar kameez. जैसे जो वुमेन्स है मतलब लड़कियाँ या औरतें साड़ी पहनेंगी या सलवार कमीज पहनती है, फ्रॉक पहनती है, as well as shirt and trouser, या तो शर्ट पहनती है या ट्राउजर पहनती है। People dress up for festival and important occupation. जो पीपल्स होते हैं वो फेस्टिवल में, ओके, इंपॉर्टेंट ऑक्यूपेशंस में अलग-अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। जैसे हम दिवाली में अलग तरह के कपड़े पहनते हैं, हम होली में होली खेलने के लिए अलग तरह के कपड़े पहनते हैं, है ना। तो जैसे हमारा ट्रेडिशन, नवरात्र में हम अलग तरह के कपड़े पहनते हैं, गरबा करने के लिए अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। तो अकॉर्डिंग टू फेस्टिवल, फेस्टिवल के हिसाब से भी हम कपड़े अलग-अलग तरह के पहनते हैं। Some peoples wear traditional costumes, कुछ लोग अपने ट्रेडिशनल कॉस्ट्यूम पहनते हैं, मतलब वो उनके, अ, ट्रेडिशन में जो कपड़े चलते हैं वो पहनते हैं। They wear bright clothes woven with golden thread. You must have realize that people wear cloth of different colour, styles and design. जो पीपल्स होते हैं वो अलग-अलग तरह के कपड़े पहनते हैं, अलग-अलग स्टाइल के कपड़े पहनते हैं, अलग-अलग डिजाइन के कपड़े पहनते हैं। जैसे देखो इन्होंने लुगड़ा पहना हुआ है, इन्होंने, अ, प्रिंसेस जैसा, अ, फ्रॉक पहना हुआ है, इन्होंने सलवार कुर्ता पहना हुआ है, इन्होंने घाघरा चोली पहना हुआ है। तो इन सब का पहनावा अलग है उनके ट्रेडिशन के हिसाब से। Thus there is a lot of variety in clothing, और इसलिए कपड़ों के पहनावे में बहुत सारे डिफरेंसेस है students. Mainly the weather decide what we wear, but taste, convenience and occupations also play a part. Similar, we also find a lot of varieties traditional costume. देखिए a lot of varieties in clothing में बहुत सारी वेराइटीज है। मेनली वेदर डिसाइड, सबसे ज्यादा अगर हम देखें तो वेदर ही डिसाइड करता है कि हमारे कपड़े कैसे होंगे, हमारे कपड़े, अ, सॉफ्ट होंगे, गर्म होंगे, ओके, किस तरह से होंगे, ये जो है मेनली वेदर डिसाइड करता है। But taste, convenience, the occupations also play part. मतलब आपकी चॉइस, आपको किस तरह के कपड़े पहनना है या आपकी चॉइस, आप जिस ऑक्यूपेशन में रहते हो आप किस तरह के कपड़े पहनेंगे, आपका ऑक्यूपेशन। जैसे कि आप जब स्कूल में होते हो तब आप यूनिफॉर्म में होते हो, ये आपका कंपलसरी डिसिप्लिन, ये एक कॉस्ट, ये एक तरह का यूनिफॉर्म है, आपको ऐसे ही कपड़े स्कूल में पहन के जाना है। जब आप घर में होते हो तो आप अलग तरह के कपड़े पहनते हो, तो आपका ऑक्यूपेशन डिपेंड करता है कि आप किस तरह के कपड़े पहनेंगे। सिमिलरली, और बाद में आप ऑक्यूपेशन नहीं हो तो आपकी चॉइस डिपेंड करती है। Similarly we also find a lot of varieties in traditional costume, और इसी तरह से हम बहुत सारे वेराइटीज अलग-अलग ट्रेडिशनल कॉस्ट्यूम में भी हम बहुत सारी वेराइटीज देखते हैं।
You wear a uniform to school since all the students wear the same uniform. हम स्कूल में, हम और हमारे जैसे जितने भी स्टूडेंट होंगे सब एक जैसे कपड़े पहनते हैं। You look the same in school, आप स्कूल में एक जैसे दिखते हो। You get a different identities, <clears throat> पर आपकी क्योंकि इससे आपको एक डिफरेंट आइडेंटिटीज मिलती है। जैसे मान लीजिए एक गाँव में बहुत सारी स्कूल है, सभी स्कूल के अलग-अलग यूनिफॉर्म है, तो यूनिफॉर्म देखकर हम पहचान लेते हैं कि ये बच्चा कौन से स्कूल का है, है ना। Similarly people of certain occupations wear special uniform. कुछ अलग-अलग ऑक्यूपेशंस ऐसे हैं जहाँ पर लोग स्पेशल यूनिफॉर्म पहनते हैं, जैसे कि policeman, doctor, military, okay, lawyer, ये सब अलग-अलग यूनिफॉर्म पहनते हैं। Find out more about such occupations, ऐसे ऑक्यूपेशंस के लिए हमें मतलब यहाँ पे सर्च करना है। Okay, so who I am, यहाँ से आपको बताना है ये कौन है। So I wear a white coat and examining patient, मैं व्हाइट कोट पहनता हूँ और पेशेंट को एग्जामिन करता हूँ। ऐसा कौन है जो सफेद कोट पहनता है और पेशेंट का एग्जामिन करना मतलब पेशेंट को चेक करता है, तो वो है डॉक्टर। डॉक्टर व्हाइट कोट पहनते हैं और पेशेंट को, पेशेंट का इलाज करते हैं। I wear blue clothes and put on fire, मैं क्या करता हूँ, मैं नीले कपड़े पहनता हूँ और आग बुझाता हूँ, तो ऐसा कौन होता है, फायरमैन। उसके बाद you always see me in khaki cloth, I got wherever there is a fight. आप हमेशा मुझे खाकी कपड़ों में देखते हो और मैं हमेशा वहाँ होता हूँ जहाँ पर लड़ाई झगड़ा होता है, तो ऐसा कौन है, तो वो है पुलिसमैन। उसके बाद I work in hospital and take care of patient, मैं हॉस्पिटल में काम करता हूँ या काम करती हूँ और पेशेंट की टेक केयर करती हूँ, मतलब पेशेंट की देखभाल करती हूँ, तो वो कौन है, नर्स। उसके बाद I am always ready to protect country, मैं हमेशा देश की रखवाली के लिए तैयार रहता हूँ। तो बताइए ऐसा कौन है जो हमेशा हमारे देश की रक्षा, रक्षा करता है? Yes, that is soldier. Okay, S O L. तो सोल्जर्स जो होते हैं वो हमेशा हमारे देश को प्रोटेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबके अलग-अलग, डॉक्टर अलग तरह के कपड़े पहनते हैं, फायरमैन के कपड़े अलग होते हैं, पुलिसमैन के कपड़े अलग होते हैं, नर्स के कपड़े अलग होते हैं, सोल्जर के कपड़े अलग होते हैं। तो ये सब क्या है, ये उनके ऑक्यूपेशन है और ऑक्यूपेशन के हिसाब से, उनके जॉब के हिसाब से, उनके काम के हिसाब से उनके कपड़े बदलते रहते हैं। ओके, Use your brain power. Kamal has to walk to her uncle's house but it is raining heavily. Kamal अपने अंकल के घर जाना चाहता है या फिर अंकल के घर जा रहा है चलते हुए, पर जोरों से बारिश हो रही है। What will she have to do to reach the uncle's house without getting wet? अब बिना गिला हुए उसे अंकल के हाउस पहुंचना है, वो कैसे जाएगी? कमल को चलते हुए अंकल के घर जाना है, ओके, पर बारिश हो रही है, फिर वो कैसे जाएगी? तो इसके लिए है या तो वो अम्ब्रेला यूज करे या फिर वो रेनकोट पहने, दोनों की मदद से वो अंकल के यहाँ सेफली पहुंच सकती है। Jacob has a warm woollen cloth but he is feeling very hot. Jacob के पास बहुत गर्म कपड़े हैं पर उसे बहुत ज्यादा गर्मी हो रही है। What kind of cloth should he wear? उसने किस तरह के कपड़े पहनने चाहिए? उसने सॉफ्ट और कॉटन के कपड़े पहनने चाहिए, जो कपड़े पतले होते हैं। What's the solution? Manjeet and Sania are going to trip to a hill station. Manjeet और सानिया हिल स्टेशन जा रहे हैं ट्रिप में, तो हिल स्टेशन में ठंड बहुत होती है। Okay, which of the item show below do you think they should take with them? तो आपको क्या लगता है कि उन्होंने जाते समय अपने साथ कौन से कपड़े लेकर जाना चाहिए, उस पर आपको राइट करना है। तो सबसे पहले तो वो गर्म कपड़े जरूर लेके जाएंगे, वो स्वेटर लेके जाएंगे, कैप लेके जाएंगे, हैंड ग्लोव्स लेके जाएंगे, ओके, इसे भी लेके जाएंगे। उसके बाद, अ, कान को बांधने के लिए इसे भी लेके जा सकते हैं, ओके। Then, अ, ये तो रेनकोट है, इसे लेकर नहीं जाएंगे, ओके। शूज लेकर जा सकते हैं, ओके, शूज लेकर जाएंगे। इस तरह से ये तो चप्पल लेकर नहीं जाएंगे, ओके। और साथ में वो अपने कपड़े भी लेके जाएंगे ताकि, अ, इन गर्म कपड़ों के अंदर वो इसे पहन सके। तो इतनी चीजें वो अपने साथ जरूर लेके जाएंगे जब वो किसी हिल स्टेशन में, मतलब ठंडी जगह पर जाएंगे। अब देखिए इसे क्यों नहीं लेकर जाएंगे, ये तो है रेनकोट, तो ये बारिश में पहना जाता है। ये देखिए खुले कपड़े हैं, इस तरह के कपड़े पहनेंगे तो ठंड ज्यादा लगेगी, ओके, इसलिए वो ऐसे ही कपड़े लेके जाएंगे जो गर्म हो। Now do you know the clothes worn, the clothes worn by soldiers match the environment around them. This is done so that enemy soldiers cannot spot them easily. For example, they use khaki cloth in a desert, green cloth in a jungle and white cloth in a snowy area like the Himalaya. आपको पता है कि जो हमारे सैनिक होते हैं वो बॉर्डर पर खड़े होते हैं। कहाँ पर खड़े होते हैं? बॉर्डर पर खड़े होते हैं। क्यों? दुश्मनों से लड़ने के लिए। जहां पर बर्फ होती वहां पर पूरा एरिया पहाड़ियों से ढका होता है और वो बर्फ वाला होता है। कैसा होता है स्टूडेंट्स? बर्फ वाला होता है। ऐसे बड़ी बड़ी पहाड़ियां होती है, ऐसी बड़ी बड़ी पहाड़ियां होती है। पहाड़ियां कैसी होती है? बर्फ वाली होती है। तो ऐसी जगह पर हमारे सोल्जर्स व्हाइट कलर के कपड़े पहनते हैं, ताकि व्हाइट बर्फ में व्हाइट कलर के कपड़े पहने रहेंगे तो वो किसी को दिखेंगे नहीं, छुपे हुए रहेंगे। वैसे ही जब सोल्जर्स जंगल में होते हैं तो वो ग्रीन कलर के कपड़े पहनते हैं ताकि वो किसी को दिखे ना और हरे भरे पेड़ के आसपास छुपे रहे दुश्मनों पर नजर रखने के लिए। और जब हमारे जो सैनिक होते हैं, जब वो किसी डेजर्ट में मतलब रेगिस्तान में होते हैं जहां पर बहुत सारी रेत होती है, वहां पर वो खाकी कलर के कपड़े पहनते हैं ताकि रेत और उनके कपड़े का कलर एक जैसा हो, जिससे वो दुश्मनों से छुपे रहे, उसको दिखे नहीं। और जैसे ही इन सिचुएशन में दुश्मन हमारे देश के अंदर घुस जाए, उन्हें वो वहीं पर खत्म कर दे। छुप कर रहने के लिए वो इस तरह के कपड़े पहनते हैं। What we learn, okay, हमने इस लेसन में क्या सीखा? As season changes we have to make changes in the way we dress. जैसे जैसे मौसम बदलता है, बदलते हुए मौसम के अकॉर्डिंग हमें कपड़े को भी बदलना पड़ता है, कपड़े के भी स्टाइल को चेंज करना पड़ता है। Variety in the cloth is due to taste, occupation and tradition. कपड़ों में इस चेंज, इतने सारे बदलाव इसलिए आए हैं, आपको क्या पसंद है, आपकी पसंद आपके कपड़े को बदलती है, that is test. आप किस तरह के कपड़े खाना पसंद नहीं, टेस्ट यानी खाने वाला टेस्ट नहीं, पहनने वाला टेस्ट, आपको किस तरह के कपड़े पहनना पसंद है। उसके बाद ऑक्यूपेशन, आप क्या करते हैं आप उस तरह के कपड़े पहनेंगे। अगर आप डॉक्टर हैं तो आप डॉक्टर के स्टाइल के कपड़े पहनेंगे, अगर आप टीचर हैं तो टीचर के स्टाइल के कपड़े पहनेंगे, अगर आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट के अकॉर्डिंग कपड़े पहनेंगे, अगर आप पुलिसमैन हैं तो पुलिसमैन के अकॉर्डिंग कपड़े पहनेंगे। उसके बाद ट्रेडिशन, आपका कौन सा ट्रेडिशन है? जैसे महाराष्ट्र के लोग महाराष्ट्रियन ट्रेडिशन फॉलो करते हैं और जो कन्नड़, कर्नाटका, तमिल में होते हैं तो उनके ड्रेस अलग होते हैं। तो उन्हें आपने गाना सुना होगा lungi dance, lungi dance, lungi dance, तो वो लुंगी डांस जो है, लुंगी पहनना और ऊपर शर्ट पहनना, वो उनका ट्रेडिशन है। तो ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग भी कपड़े पहनते हैं। जैसे पंजाबी लोग अलग कपड़े पहनते हैं, है ना, आपने देखा होगा उनकी पगड़ी होती है, बड़ी दाढ़ी होती है, कुर्ता पैजामा होता है, तो ये सब ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग चेंजेस होते रहते हैं। ओके, तो आई होप this students ये लेसन आपको बिल्कुल अच्छी तरह से क्लियर हो चुका होगा। Now let's move to the question answer session. तो इसके क्वेश्चंस कुछ थोड़े से ही फोर ही क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, which season do you experience in one year? आप एक साल में कितने सीजन देखते हैं? तो हम एक साल में समर, विंटर एंड रेनी, तीन तरह के सीजन देखते हैं। Summer season, winter season and rainy season we experience in one year. उसके बाद why do we need to change type of cloth according to season? Season के अकॉर्डिंग हमें हमारे कपड़े क्यों बदलने पड़ते हैं? Because we need to change the type of cloth according to season to adjust to the changing weather. मतलब बदलते हुए मौसम में खुद को एडजस्ट करने के लिए, बदलते हुए मौसम में खुद के बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए हम बदलते हुए मौसम के अकॉर्डिंग कपड़े पहनते हैं। Write the name of three occupation that require uniform. ऐसे ऑक्यूपेशंस के नाम बताइए जिन्हें यूनिफॉर्म पहनना जरूरी होता है। तो पोस्टमैन को यूनिफॉर्म पहनना जरूरी है, डॉक्टर को यूनिफॉर्म पहनना जरूरी है, नर्स को यूनिफॉर्म पहनना जरूरी है, पायलट को यूनिफॉर्म पहनना जरूरी है, पुलिसमैन को यूनिफॉर्म पहनना जरूरी है और ड्राइवर को यूनिफॉर्म पहनना जरूरी है। Write the name of some traditional cloth worn in your neighbourhood. आपके आस पड़ोस में किस तरह के कपड़े पहने जाते हैं, ओके, इसके बारे में बताइए। तो साड़ी, चनिया चोली, पट्टू पोवाड़ा, लुंगी, धोती, नौवारी साड़ी, इतने तरह के अलग-अलग तरह के कपड़े हमारे आसपास पहने जाते हैं। ओके, सो इस क्वेश्चन आंसर्स का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसे लिखकर अपने नोटबुक में इसका फोटो मुझे व्हाट्सअप कीजिए। ओके, सो स्टूडेंट्स, ये था हमारा लेसन नंबर 24 जिसमें हमने पढ़ा है Our Clothes के बारे में। I hope that ये लेसन आपको पूरी तरह से क्लियर हो चुका होगा। इसका एक अगर स्क्रीनशॉट पूरी तरह से नहीं आएगा तो यहाँ पर ले लीजिए screenshot. Okay, I hope that ये लेसन आपको पूरी तरह से पसंद आया होगा। तो वीडियो अगर लाइक, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए student point academy. तो मिलते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट वीडियो में। टिल then bye bye. पढ़ाई कीजिए, स्वस्थ रहिए।